हेलो दोस्तों, आज हम एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल का chana dal tadka कैसे बनाते हैं, उसकी रेसिपी देखने वाले हैं। इतनी टेस्टी बनती है तो उसके लिए दाल भिगो के रखनी है। तो जितनी दाल आपको बनानी है, उस हिसाब से आप दाल लीजिए और चार से पाँच घंटा में भिगोना है। दाल भिगोना यहाँ पे कंपलसरी है, नहीं तो वो कुकर में अच्छे से गलती नहीं है। तो कुकर में उसको चार से पाँच सीटियाँ, मीडियम फ्लेम पे चार से पाँच सीटियाँ लगानी है। अगर हाई फ्लेम पे लगाएँगे तो दाल पकेगी नहीं, थोड़ी हार्ड रह जाएगी। देखिए मेरी दाल एकदम सॉफ्ट पक चुकी है, उसको मैं थोड़ा सा स्मैश कर लूँगी। अभी कढ़ाई में दो बड़े चम्मच हमें घी लेना है। उसमें वन फोर्थ छोटा चम्मच हींग डाला है, वन फोर्थ छोटा चम्मच जीरा डाला है। जीरा थोड़ा सा कलर चेंज हो गया है तो अभी हमें दस पंद्रह लहसुन की कलियाँ बारीक काट के डालनी है। उसको भी हमें थोड़ा सा भूनना है। सब कुछ हमें एकदम लो फ्लेम पे ही करना है। लहसुन को थोड़ा सा सुनहरे कलर पे उसको भूनना है हमें, ताकि उसका जो फ्लेवर है अच्छे से घी में उतर जाए। लहसुन हमारा अच्छे से अभी भून गया है। अब इसमें एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक काट के रखा है मैंने, वो डाल देंगे। और प्याज को भी हमें थोड़ा सा सुनहरा कलर और एकदम सॉफ्ट होने तक उसको हम भून, भूनेंगे। और ये भी हमें एकदम लो फ्लेम पे भूनना है। अब इसमें मैंने दो हरी मिर्च डाली है। हरी मिर्च ये मेरी बहुत ज़्यादा तीखी है, इसलिए मैंने थोड़ा सा लेट में डाली है। अगर आपकी कम तीखी है तो स्टार्टिंग में ही आप तेल में डाल सकते हैं, ताकि उसका जो तीखापन है तेल में ज़्यादा उतरे। अभी मैंने एक टमाटर है उसको बारीक काट के इसमें डाल दिया है। छोटी चम्मच, पाव छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। अभी हमारे टमाटर को अच्छे से पानी छूट जाए, इसलिए हम उसमें नमक डालेंगे। और नमक मैंने पूरी दाल के हिसाब से डाला है। अभी ये टमाटर पूरे गलने तक हमें उसको पकाना है। देखिए हमारे टमाटर एकदम पक चुके हैं, इसे ग्रेवी जैसा उसको टेक्सचर आया है। अब इस पॉइंट पे हम इसमें हमारी जो दाल है एकदम अच्छे से पकी हुई दाल, उसमें चना बिल्कुल नहीं दिखता इतना मैंने स्मैश करा है। अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इसको। आपको कितनी गाढ़ी चाहिए, कितनी पतली चाहिए, उस हिसाब से आप इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। अब उसको उबाल आने देते हैं। उबाल आने के बाद मैंने हरा धनिया पत्तियाँ बारीक काट के लिया है, उसको डाल दिया उसमें, मिक्स कर लेते हैं। अब हमारे इस दाल को हमें तड़का लगाना है, क्योंकि हम तड़का दाल बना रहे हैं तो उसको सेपरेट से तड़का लगता है। तो दो चम्मच मैंने घी गरम करके लिया है, आप घी की जगह पे तेल भी ले सकते हैं। जैसे ही घी गर्म होता है मैंने गैस बंद कर लिया और उसमें लाल मिर्ची डाली है। और जैसे ही लाल मिर्ची हम घी में डालेंगे, धीरे धीरे वो सेकती जाती है, तो वैसे वैसे वो फूलती है। अभी हमारा घी का टेम्परेचर हल्का सा डाउन हो गया है तो इस मोमेंट पे आधा छोटी चम्मच में लाल मिर्ची पाउडर डाल रही हूँ। ये लाल मिर्ची पाउडर मेरी बेड़गी मिर्ची की है, इसलिए इसलिए ज़्यादा लाल है। आपके पास अगर कश्मीरी मिर्ची पाउडर है तो आप वो भी डाल सकते हैं। तो ये तड़का हम गर्मा गर्म तड़का हमारी जो दाल है रेडी हो गई, उसमें डालेंगे और मिक्स कर लेंगे। और जो मैंने लाल सूखी मिर्ची डाली है वो भी बेड़गी मिर्ची ही है, उसका भी बहुत अच्छा फ्लेवर दाल में उतरता है। और ये मिर्ची हम ये दाल में ही रहेगी ना तो उसका जो फ्लेवर है वो दाल में उतरता रहता है। तो ये दाल आप चपाती के साथ खा सकते हैं या फिर राइस के साथ खा सकते हैं। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.